दस से पंद्रह मिनट बैठना चाहिए और एलोवेरा, जो भी आपका इफ़ेक्टेड एरिया है उस पर आप एलोवेरा जेल लगाएँ और उसे धूप में उसको हमें धूप में रखना चाहिए और दस पंद्रह मिनट की धूप हमें डेली लेनी चाहिए। और हम इसमें हल्दी का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है तो हमें हल्दी वाला दूध पीना चाहिए जिसे आजकल गोल्डन मिल्क बोलते हैं, वो लेना चाहिए। और इसमें हमें कटु चीज़ें, कटु में से अदरक, सौंठ, इन चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे हम थोड़ा सा पेन को से रिलीफ पा सकते हैं।
ਤੁਸੀਂ ਹਲਦੀ ਕਿਹਾ, ਹਲਦੀ ਅਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੋਲਡਨ ਮਿਲਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ?
हल्दी एक क्वांटिटी में खा सकते हैं हम, डेली तो हम अपनी वेजिटेबल्स में उसको यूज़ करते ही हैं, लेकिन इसको एक क्वांटिटी में खा सकते हैं। पिंच ऑफ हल्दी, पिंच ऑफ टर्मरिक अपने दूध में डाल के आप ले सकते हैं।
ਅਸੀਂ ਰੂਟੀਨ ਵਿੱਚ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
हाँ जी, अगर कोई बीपी का पेशेंट है तो उसको वीकली टू टाइम ले ले और जिसको नहीं दिक्कत आती है तो वो डेली बेसिस पे ले।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ Maha Punjab USA ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੰਜੀਵ ਸੈਣੀ। ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਗਠੀਆ, ਗਠੀਆ ਇੱਕ ਆਮ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ ਗਠੀਏ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਜੂਝਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਸ਼੍ਰੀ ਧਨਵੰਤਰੀ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਆਏ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ Dr.Anuradha ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਠੀਏ ਦੇ ਜਾਂ ਕਾਰਨ ਔਰ ਲੱਛਣਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਅ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।
नमस्कार, Maha Punjab USA के सभी दर्शकों को मेरी तरफ से नमस्कार।
जैसे कि मैडम आजकल गठिए की बीमारी आम हो चुकी है, वो उस पर आप क्या कहना चाहोगे?
गठिया गठिया आजकल हर जगह पे बहुत ज़्यादा फैल रहा है। बहुत पेशेंट्स ऐसे हैं जो डे, डेली बेसिस पे क्लिनिक पे आते हैं और हम उनको देख उन पेशेंट को पता ही नहीं होता है कि उनको गठिया है। आफ्टर डायग्नोज उनको पता चलता है कि उनको गठिया है और वो इतने टाइम से उससे सफ़र हो रहे हैं। गठिया एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है कि जो हमारे इम्यून सेल्स होते हैं वो हमारे अंदर हमारे टिश्यूज़ को ख़राब करना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये गठिया हमारे छोटे छोटे जॉइंट्स में, बड़े बड़े जॉइंट्स को तो करता ही, इफ़ेक्ट करता ही है, लेकिन ये छोटे छोटे जॉइंट्स को भी हमारे इफ़ेक्ट करना शुरू कर देता है।
इसमें हमने क- कारण क्या है, जैसे कि आपने बताया कि जैसे ऐसे ये हो जाता है, बट इसका एक्चुअल में कारण क्या है? हमारा खान पान कारण है इसमें?
अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा इसे हम आम वात बोलते हैं। जब आयुर्वेदा में बोला जाता है जब हमारी गट लीकी हो जाती है तो वहाँ से जो आम निकलता है और हमारे ब्लड स्ट्रीम में मिक्स हो जाता है, तब आम टॉक्सिन्स, आम को हम टॉक्सिन्स बोलते हैं जिनको, तो वो हमारी ब्लड स्ट्रीम में मिक्स हो जाता है, तब हमें आम वात होता है। इसके और बहुत कारण है, को देखना पड़ता है पेशेंट के इसका एक एक ऐसे सिम्टम्स आते हैं जैसे छोटे छोटे जॉइंट्स को ये परेशान करता है और इतनी बिच्छू के काटने जितनी पेन होती है पेशेंट को। मॉर्निंग में स्टिफनेस, हमारे हाथ हाथ ऐसे नहीं हो पाते हैं, मॉर्निंग स्टिफनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है। ये हमारे साइनोवियल फ्लूइड जिसको हम ग्रीस बोलते हैं, उसको आ, उसको इफ़ेक्ट करना, इसके जो जितने भी वायरसेस हैं वो उसको इफ़ेक्ट करना शुरू कर देते हैं। और इसमें हमें क्या करना चाहिए कि आ, हमें अपने लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस करने चाहिए।
ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਇਗਨੋਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ?
इसको डायग्नोज़ करने के लिए ब्लड इन्वेस्टिगेशंस करनी पड़ती हैं। पहले हम आर ए फैक्टर करवाते हैं, अगर वो पॉजिटिव आता है तो हम आर ए क्वांटिटेटिव कराते हैं, उसमें हमें पता चलता है कि कितना गठिया है। उसके बाद हम एंटी सी सी पी कि गठिए के कितनी एग्रेशन है कि हम कितने हमारे अंदर ये फैल चुका है, एंटी सी सी पी करवाएंगे, ई एस आर करवाएंगे। इन सब मेनली गठिया इन्फ्लामेशन से होता है, तो हमें देखना होता है कि हमारी बॉडी में कितनी इन्फ्लामेशन है जिस वजह से गठिया हुआ है, गठिए के लेवल कितना है हमारी बॉडी में।
ਖਾਣਾ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਨੂੰ ਦਿਨ ਵਿੱਚ, ਦਿਨ ਦਿਨ ਜੋ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦਿਨਚਰਿਆ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਣਾ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਨੂੰ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਗਠੀਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ?
आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया संजीव जी। इसमें गठिए में हमें बात, गठिए में हमारी बात बढ़ जाती है, तो हमें बात प्रकोपित भोजन नहीं करना चाहिए। उसमें हमें ऐसा खाना खाना चाहिए जिससे कि हमारी बात जो है वो शमन हो सके। तो गठिए में हम सबसे मेन होता है लंघन, लंघन जिसको हम फास्टिंग बोलते हैं, लेकिन ऐसे भी ना हो कि आप लंघन से बात को प्रकोपित कर लें, है ना। तो हमें उसको उस लेवल की तरह ही खाना चाहिए। मेनली हमें घिया, घिया तोरी, कद्दू और गर्मियों में हमें अपना जो डे स्टार्ट करना चाहिए तो उसमें हमें लिक्विड से स्टार्ट करना चाहिए, जैसे सफ़ेद पेठा, उसका जूस पीना चाहिए। इन सब चीज़ों से हम गठिए से थोड़ी सी निजात पा सकते हैं। और रात को हो सके तो बिल्कुल हल्का लाइट खाना खाना चाहिए, दस से पंद्रह मिनट बैठना चाहिए। और एलोवेरा, जो भी आपका इफ़ेक्टेड एरिया है उस पर आप एलोवेरा जेल लगाएं और उसे धूप में उसको हमें धूप में रखना चाहिए और दस पंद्रह मिनट की धूप हमें डेली लेनी चाहिए। और हम इसमें हल्दी का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, तो हमें हल्दी वाला दूध पीना चाहिए जिसे आजकल गोल्डन मिल्क बोलते हैं, वो लेना चाहिए। और इसमें हमें कटु चीज़ें, कटु में से अदरक, सौंठ, इन चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे हम थोड़ा सा पेन को से रिलीफ पा सकते हैं।
ਤੁਸੀਂ ਹਲਦੀ ਕਿਹਾ, ਹਲਦੀ ਅਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੋਲਡਨ ਮਿਲਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ?
हल्दी एक क्वांटिटी में खा सकते हैं हम, डेली तो हम अपनी वेजिटेबल्स में उसको यूज़ करते ही हैं, लेकिन इसको एक क्वांटिटी में खा सकते हैं। पिंच ऑफ हल्दी, पिंच ऑफ टर्मरिक अपने दूध में डाल के आप ले सकते हैं।
ਅਸੀਂ ਰੂਟੀਨ ਵਿੱਚ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
हाँ जी, अगर कोई बीपी का पेशेंट है तो उसको वीकली टू टाइम ले ले और जिसको नहीं दिक्कत आती है तो वो डेली बेसिस पे ले सकता है।
ਆਯੁਰਵੇਦ ਵਿੱਚ ਸੰਪੂਰਨ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਲਾਜ ਸੰਭਵ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ?
बिल्कुल आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट बिल्कुल हमारे पास अवेलेबल है और हम हमारे पास अभी भी बहुत से ऐसे पेशेंट हैं जिसको हम आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से ही ठीक कर रहे हैं।
ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਵੀਵਰਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
बस इतना कि हर प्रॉब्लम का जो मेन कॉज़ है वो लाइफ लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। तो अपनी उस लाइफ में कुछ चेंजेस कीजिए जो हमारे लिए नहीं ठीक है। रात को जल्दी सोइए और बाहर का खाना कम खाइए, प्रोसेस्ड फूड को अवॉइड कीजिए, यही कहना चाहूँगी। तो हम अपनी कई बीमारियों को जो नहीं हुई हैं उनसे बच सकते हैं।